तो हेलो गाइस, technicaltherapy में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल में video player all format app kaise use करेंगे। गाइस, अगर आप भी इस ऐप के बारे में जानना चाहते हो तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद जब आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, बहुत सारे कलर मिलते हैं। यहाँ से आप पहले तो कलर को सिलेक्ट कर दीजिए। आपको यहाँ पर कौन सा आपको यहाँ पर जो भी आपको ऊपर कलर सेट करना है आप कलर को सिलेक्ट कर दीजिए। फिर आपके सामने यहाँ पर आपका कलर है जो यहाँ पर सेट हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर नीचे परमिशन को अलाउ करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप परमिशन को पहले अलाउ कर दीजिए। हम यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर दिया, ठीक है। यहाँ से परमिशन को मैंने अलाउ कर दिया, ठीक है। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ आपको फोल्डर मिलते हैं, all folders, folder explore, recently added और यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट, ठीक है। आपको यहाँ पर जो भी आपके फोल्डर में वीडियो है वो यहाँ पर आपको वीडियो सारे देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको फोल्डर एक्सप्लोर में आपको यहाँ पर स्टोरेज आपका जो भी है एंड्रॉइड अलार्म बैकअप जो भी स्टोरेज है वो यहाँ पर आपको सारा देखने को मिलेगा। फिर आपको यहाँ पर रिसेंट एडेड में आपने जो भी रिसेंटली में आपको वीडियो बनाया है वो यहाँ पर आपको मिलते हैं। यहाँ पर आप प्ले लिस्ट बनाने का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप प्ले लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको प्ले लिस्ट बनाई हुई है तो यहाँ पर बहुत सारी प्ले लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप वीडियो देख सकते हो। यहाँ पर आपको ऑडियो चाहिए तो ऑडियो देख सकते हो, नेटवर्क स्ट्रीम चाहिए तो आपको नेटवर्क स्ट्रीम यहाँ पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको colour theme, find duplicate, M P three cutter, lock, यहाँ पर आपको रिमूव ऐड और यहाँ पर आपको लास्ट में सेटिंग्स मिलती है। सेटिंग्स पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको dark theme, primary colour, manage hide list, video screen orientation, यहाँ पर आपको सेव रिजम, बहुत सारे आपको यहाँ पर ऑडियो वाली सेटिंग्स, यहाँ पर आपको नीचे रीस्टोर परचेज लाइसेंस, बहुत सारे सेटिंग्स यहाँ पर आपको मिलते हैं, ठीक है। फिर आपको इसमें क्या करना है, आपको यहाँ पर ऊपर का आपको यहाँ पर डार्क मोड करना है तो यहाँ से आप डार्क मोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डार्क मोड करने का ऑप्शन मिलता है। अगर आपको लाइट मोड चाहिए तो यहाँ से आप लाइट मोड भी कर सकते हैं। फिर आपको ऊपर की तरफ आपको सर्च करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आपको कोई भी वीडियो सर्च करना है तो आपको यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप कोई भी वीडियो को सर्च कर सकते हो। फिर आपको इसमें यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको थ्री डॉट मिलते हैं, इस पर क्लिक करते हो यहाँ पर आपको show hidden video, music play, send app और आपको शॉर्ट्स। आपको कोई भी वीडियो हिडन में है तो यहाँ से आप हिडन वाले वीडियो को इस पर क्लिक करके आप हिडन वाले वीडियो भी देख सकते हो। तो गाइज इस तरह से आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। आपको हमारा ये वाला वीडियो कैसा लगा comment में बता देना।